नमस्कार दोश्तो, डेट है आज की 4 जनवरी 2021, स्वागत है आपका करेंट अफे न्यूज डिसकेशन में, इस डिसकेशन के पीडियेफ का लिंक डिसक्रिप्शन वोक्स में आपको नीचे मिल जाएगा, और देखो आज के जो हमारे MCQ है, वो इन सभी टॉपिक से देखो इस फर्स्ट पॉइंट का मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि COVID-19 के दोरान परधान मंतरी उजवलय योजना लाबार्तियों को 14 करोड से अधिक मुफ्ट सिलेंडर परदान किये गए, दूसरे पॉइंट का क्या मतलब है, देखो परधान मंतरी गरीब कर लेंड पै पाने के लिए इधर उपलब्द कराना, यानि उनको को कुकिंग फिल प्रोवाइड कराना, अब बात करें परधान मंतरी उजवलय योजना की, तो इसको कभी स्टार्ट किया गया था, देखो इसको स्टार्ट किया गया था, एक माई 2016 में, इस स्टीम को लॉंच किया था, 2016 में शुरू किया था, अब बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ, भारत और एश्याई विकास बैंक ने किस राज्य में बागवानी उत्पादं का विश्तार करने के लिए, दस मिलियन के परियोजना, तत्परता, वित पोशन, पी आरेफ पर हश्टाक्षर किये हैं, तो सब अगामी परियोजना के लिए, वित संचालें गति वीदियो और डिजाइन और शमता निर्मान में मदद करेगा, जिसका उद्देश्य क्या है, इसका उद्देश्य देखो यह है कि होटी कल्चर प्रोडुक्शन और फार्म हाउसल्ड इंकम को एक्सपेंड करना, मतलब बा अगवानी उत्पादन और क्रशी घरेलु आये का विश्तार करना है, और ये फ्रूट्स और वेजिटेवल सहीत सब ट्रॉपिकल होटी कल्चर के विकास में भी ये सपोर्ट करेगा, अब बात हुई है इसमें ADB की, पूरा नाम क्या है, पूरा नाम है Asian Development Bank, ये है क्या, ये तो मसद सुगु असकावा, ये इसके अध्यक्ष हैं, और इसमें Member की बात करें, तो 68 Member हैं, अच्छे ये बताए, भारत क्या ADB का Member है, जी हाँ, भारत ADB का Member है, तो अब कोशन में क्या पूछा गया था, कोशन में, इस कोशन का सही आंसर हो जाएगा, क्या, डी, हिमाचल प परदेश की सीमा लगती है, इसकी Capital क्या है, इसकी दो Capital है, एक तो अभी हाली में बनाई गई थी, शिमला जो इसकी Summer Capital है, और धरम साला, इसकी Winter Capital है, जैराम ठाकूर, ये मुख्यमंत्री हैं, और बंदारु दत्ततेरिया, ये राज्यपाल हैं, बारा जिले हैं, लोकसवा की चार सीट, राजे सबा की तीन, विधान सबा की 68 सीटे हैं, शिमला में इसकी High Court है, जहां के मुख्य नयादी सें, लिंगपपा, नारायन सुआमी, और जमुकश्मीर, लद्दाक, उत्राखंट, पंजाब, हरियाना और यूपी, इसके साथ हिमाचर परदेश की सीमा लगती हैं, भारत ने किसके साथ, असम में बिजली उत्पादन शम्ता में व्रदी करने के लिए, 231 मिलियन अमेरिकी डॉलर के रण पर हच्टाक शर किये हैं, तो देखो अभी हाली में, भारत ने ADB के साथ, असम में बिजली उत्पादन करने के लिए, ये agreement साइंग किया है, कितन असम में बिजली उत्पादन शम्ता में व्रदी करेगा, जो घरों के लिए बिजली की उपलब्तिता बढ़ाएगा, अब बात हुए इसमें ADB की, जिसके बारे में हमने अभी पिछले कोश्चन में डेटेल से समझ लिया है, अब इसमें आसम की लोकेशन देखें पहले अब बढ़ते हम अगले कोश्चन की तरफ यह कुछ important appointment हैं, जो भी हाली मोही हैं, इनको देख लेते हैं एक बार, देखो तरुम कुमार, तरुम कुमार को अभी NCC के DG यानि Director General के रूप में न्यूक्त किया गया है, संजीव एनर जी को मदरास उच न्याले का मुखे न्यादिस न्यूक्त किया गया है, सोमा मंडल को Still Authority of India Limited सेल की पहली महीला प्रमुक के रूप में इन्होंने पदभार समाला है अभी, हीमा कोहली को तेलंगाना हाई कोट का मुखे न्यादिस के रूप में न्यूक्त किया गया है, और रागविंदर सिंग चुहान इनको उत्तराखंड हाई कोट के नई मुखे न्यादिस के रूप में न्यूक्त किया गया है, अब बढ़ते हम नेक्स्ट कोश्चन की तरफ, बूटा सिंग का निधन हो गया, इनका सम्मंध किस सेतर से है, बताईए, तो देखो भी, राजिस्थान कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता और जालोर के पूर्व सांसत, बूटा सिंग का जन शुरुवात की गई, बताईए, तो देखो हमारे जो केंदरी है, पेट्रोलियम और प्राकरतिक गैस और रिस्पात मंतरी है, नाम क्या है इंका, नाम है धर्मेंदर प्रधान ने, भूमनेश्वर में, एल्पीजी उप्वोगताओं के लिए, मिष्ट कोल सोविदा तो कहाँ पर? भूमनेश्वर में, अब यह भूमनेश्वर कहाँ पर है? यह उडिसा में इस्थित है, तो उडिसा की आप लोकेशन देखे, देखो यह है उडिसा की लोकेशन, यह आंदर परदेश है, इधर चतिसगड, इधर यह जहारकंड और यह पश्यमंगाल, चार र कटक में इसकी हाई कोट है, और एस मूरली धर, यह मुखे नयादीश है, कुछ इंपोर्टेन नेशनल पार्क हैं आपे, जैसे भीतर गनी का नेशनल पार्क, सिंपलिपाल नेशनल पार्क, गाहीर माता वाइललेफ सेंचुरी, और सत्कोश्य ज्योर्ज वाइललेफ भारत ने अपने चकरवात प्रभावित लोगों के लिए 6 ठंसे अधिक रहत सामिगरी किस देश में भीजी, तो देखो भी हाली में, फीजी में एक साइकलों आया, नाम कहें साइकलों का नाम आप याद रखेगा, यासा, तो इससे जो नुकसान वाँ, उसी को अब ध्यान में रखते हुए, भारत ने अपने चकरवात प्रभावित लोगों के लिए 6 ठंसे अधिक रहत, फीजी में भीजी है, तो 20 कोश्चन का सही आंसर है, अब फीजी कहां पर है, यह है Pacific Ocean, और यह है देखो Australia, और यहां पर है यह फीजी, फीजी की बस आप Capital याद रखे, Capital क्या है, Suwa, Suwa इसकी Capital है, देखो इस तरीके के जो places news में होते हैं, जो देश news में होते हैं, तो उनकी जो Capital है, वो exam में पूछे जाने की संभावना जादा होती है, किस देश ने अपने राश्टेगान के एक शब्द को बदल दिया है, बताइए, तो देखो भी हाली में, Australia ने एक France Australia Fair, AAF, और इसकी जो second line है, उसमें लिखा क्या आगया है, उसमें लिखा हुआ है, देखो, four we are young and free, four we are young and free, अब इसमें, क्या change कर दिया गया है, four we are one and free, यानि जो young है ना, इसकी जिगह ला दिया है, one, फिर से बोलता हूँ, four we are young and free, अब इसमें young की जिगह आ गया है, one, तो बन गया, four we are one and free, तो इस question का क्या answer हो जाएगा, यह इस question का सई answer है, अभी Australia ने change किया है, अब Australia की बात हुई है, तो देखो, Australia की यह है location, इसके अगर हम capital की बात करें, तो यह है कैनि वीरा, इसके अगर हम currency की बात करें, currency क्या है, currency है Australia dollar, और यहां के परधान मंतरी को परधान मंतरी है, Scott Morrison, देखो यह उपर तो Australia है, नीचे है यह तास्मानिया, इनके बीच में एक state है, इसका नाम क्या है, इसका नाम है देखो, Bass State, यह एक्जाम में पूछी जाती है कि Bass State किंदो देशों के बीच है, तो Australia और तास्मानिय के बीच में है Bass State, अब बढ़ते हैं अगले कॉश्चन की तरफ, एक जनवरी 2021 को रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगट हैं, यानि DRDO ने अपना कौन सा इस्थापन दिवस बनाया, बताइए, तो देखो अभी रक्षा अनुसंधान और विकास संगट हैं, यानि DRDO, ने एक जनवरी 2021 को अपना 300 वा इस्था अपना रक्षा शेतर में शोध कार्रे को बढ़ाने के लिए केवल 10 परियोक शालाओ के साथ की गई थी, मतलब इस बोडी का जो घटन किया गया था ने, 1958 में किया गया था, डिफेंस सेक्टर में रिसर्च करने के लिए, और उसी टाइम पे 10 लेबरेटरीज भी इसके साथ स्टार्ट की गई थी, देखो उस टाइम पे तो 10 थी, आज की डेट में करीब 57 के करीब इसकी लेबरेटरीज हैं, यह आप याद रखेगा, हेड़कोर्टर की बात करें, तो नई दिलने में इसका हेड़कोर्टर है, और इसके अध्यक्ष कोन है, अध्यक्ष ने डॉक्ट यह मध्यपरदेश का इंदोर में, फिर उसके बाद राजकोट, यह कहाँ पर है, गुजरात में, तीसरे नमबर पे चन्नेई, यह कहाँ पर है, तमिनलाडू में, चोथे नमबर पे राची, यह कहाँ पर है, जारकंडवे, पांचे नमबर पे अगरतला, यह कहाँ पर है, तेरी पुरा में और छटे नुम्मर पर है लखनोव यह कहां पर है उत्तर प्रदेश में तो इन 6 जगा पर यह लाइट हाउस प्रोजेक्ट की आधार शीला रखी है अब देखो इनको बनाने का मकसद क्या होता है देखो हर एक मतलब हर एक लोकेशन पर हजार घर बनाए और इनके city के भी जहा जहा पर इनकी स्थापना करी गई है मोदी जी जी के द्वारा इक्जाम में सीधा सीधा पूछा जा सकता है और यह सब जो किया गया है यह किया गया है जी एच टी सी यह जो जी एच टी सी है यह है क्या देखो यह है global housing technology challenge इसके तहट यह उदगाटन क तो छे राज्ये, MP, गुजरात, तमिलनाडू, जहारकंड, तमिलनाडू, सोरी, ये क्या है? तिरिपुरा. फिर से बोलता हूँ, मध्यपरदेश, गुजरात, तमिलनाडू, जहारकंड, तिरिपुरा और उत्तरपरदेश. इन छे जगा पर की गई है. तो ये था हमारी आज क को बताना है. दूसरा कोशन, किसे एक ग्लोबल अलाइंस ने गावी बोर्ड में सदस्य के रूप में नामित किया है? तो देखो, इन दोनों कोशन का अंसर आपको बताना है कमेंट बोक्स में खुश से. तो फिलाल इस डिसकुशन को हम यही पर रोकते हैं. जो स्टुडें अपलोड होते ही. उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके. थैंक्यू.